तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी ए second semester के हिंदी के most important question and answer के बारे में। तो आज की ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखते रहिएगा, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और आप सभी को जानकारी होगी नहीं होगी तो मैं आपको बता दे रहा हूँ कि जो आपका बी second semester में जो हिंदी का पेपर होगा उसमें क्वेश्चन जो आएंगे वो computer से संबंधित होंगे और ऑफिस से यानी कार्यालय से संबंधित क्वेश्चन होंगे। ठीक है, तो आपके प्रश्न पत्र का ही नाम है karyalayi hindi aur computer। ठीक है, तो कार्यालय का मतलब हो गया ऑफिस से संबंधित और computer मतलब और computer और इंटरनेट से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, जहां पर लिखित परीक्षा होने वाली उन सभी छात्र व छात्राओं के लिए वीडियो महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं और कंप्लीट वीडियो देखेंगे, मतलब कि कंप्लीट वीडियो को देखेंगे तो आपको बहुत ही हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो आज की इस वीडियो का प्रथम प्रश्न है कि भारत में बने प्रथम computer का नाम बताइए, यानी कि जो भारत देश में पहला computer बना था उसका क्या नाम था। तो ध्यान रखेंगे उसका नाम था सिद्धार्थ। क्या नाम था? सिद्धार्थ। बहुत ही कॉमन और बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और कई बार आ भी चुका, ध्यान रखेंगे सिद्धार्थ computer. ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे ही आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे क्वेश्चन। भारत में सुपर computer का विकास कब हुआ? यानी कि भारत में सुपर computer यानी कि जो बहुत ही फास्ट काम करता है और बहुत सारे लोगों का, बहुत सारे computer का जो कार्य है वो अकेले ही कर देता है, वो भी तेज से और एक्यूरेसी मानी शुद्धता के साथ। तो ध्यान रखेंगे परम 8000 सी डैक द्वारा विकसित पहला computer का निर्माण 1991 ईस्वी में किया गया। इसके निर्माण का जो श्रेय है सी डैक के निर्देशक, सी डैक एक कंपनी थी, ऑर्गेनाइजेशन थी, संस्था थी जिसमें सुपर computer का निर्माण किया गया था सन 1991 में, और डॉक्टर विजय भास्कर के निर्देशक में ये computer बनाया गया था, सुपर computer. ठीक है, ध्यान रखेंगे किसके निर्देशक में, डॉक्टर विजय भास्कर को जाता है। परम युवा सेकेंड सुपर computer का निर्माण 2013 ईस्वी में किया गया, जो सी डैक द्वारा विकसित सबसे तेज computer था। फिर उसके बाद उसमें कुछ अपडेट करके नया कुछ बनाया गया जिसको परम युवा के नाम से पुकारा गया। ठीक है, आ, परम युवा सेकेंड सुपर computer जो कि 2013 में विकसित किया गया, निर्माण किया गया और इसको सेम कंपनी सी डैक द्वारा बनाया गया था, विकसित किया गया था, जो सबसे तेज सुपर computer था। इसकी जो गणना थी, इसकी जो कैलकुलेशन क्षमता थी वो 500 टेरा फ्लॉप्स थी। ठीक है, इस प्रकार सुपर computer फ्लो सॉल्व, ठीक है, फ्लो सॉल्वर का विकास नॉल नेशनल एरोनॉटिक लिमिटेड बेंगलोर के द्वारा 1980 में किया गया था। तो इस प्रकार लिखेंगे भारत में सुपर computer का विकास, ठीक है, क्रम वाइज कैसे कैसे हुआ और उसका परिचय लिखेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, तो सिंपल सी बात इस बार भी उम्मीद पूरी है कि फंसेगा।
अगला प्रश्न है कि computer की विशेषता बताइए या फिर विशेषताएं लिखिए। तो computer में कुछ विशेष चीज़ें होती हैं, उनके बारे में लिखना, जैसे कि आपके पास मोबाइल है तो मोबाइल की विशेषता बताइए। तो मोबाइल में आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं कि आपका जो काम है वो सही समय पे हो जाता है, सटीक हो जाता है और आप किसी से बात कर सकते हैं जब आपकी इच्छा हो, ठीक है। और कोई भी कार्य आप तेज़ से कर सकते हैं, ठीक है, कोई भी सर्च कर सकते हैं, कुछ भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, इंटरनेट के माध्यम से। तो computer की बहुत सारी सुविधाएं हैं और इसी तरह मोबाइल की भी बहुत सारी सुविधाएं हैं। मोबाइल में बहुत सारे फीचर्स, विशेषताएं हैं मोबाइल के भी और computer के भी हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन है computer की विशेषता बताइए। तो यहाँ पर आपको लिखना है पहला नंबर पर कि computer बहुत तीव्र गति से कार्य करने वाली मशीन है। computer जो है वो बहुत सारा कार्य बहुत तेज़ से करती है और शुद्धता के साथ भी करती है, ठीक है, यानी कि उसमें कोई गलती नहीं होती है अगर आप सही इंस्ट्रक्शन दिशा निर्देश देंगे तो। अगला है कि computer की काम करने की परिशुद्धता उच्च कोटि की होती है, यानी कि जो शुद्धता होती है बहुत ही अच्छी होती है, यानी हर काम बहुत अच्छे से करता है। अगला है कि बहुमुखी प्रतिभा computer की ठीक है विलक्षण क्षमता है। और अगला विशेषता है computer में स्मरण शक्ति अत्यंत तीव्र होती है। स्मरण शक्ति का मतलब होता है कि उसमें स्टोरेज करने की क्षमता और किसी चीज़ को रिमेंबर करने की, याद रखने की, मतलब कि मतलब कि अपने डेटा में या फिर अपने हार्ड डिस्क में सेव करने की जो है वो बहुत ही तीव्र गति होती है उसकी, ठीक है, और तीव्र भी होता है। जैसे कोई भी आप लोग करते हैं और डाउनलोड करते हैं तो वो आपकी मतलब कि उसमें सेव होता है, ठीक है, यानी इसकी स्मरण की जो पावर होती है वो बहुत ही फास्ट होती है। अगला है कि computer एक मशीन होने के कारण, ठीक है, संवेगहीन होता है, तो ये भी विशेषता है बहुत बड़ी। तो ये कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं computer जिनको आपको ध्यान रखना। हालांकि और भी बहुत सारी विशेषताएं, लेकिन चार से पाँच लिख देंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिल ही जाएंगे। अगला प्रश्न है कि इंटरनेट किसे कहते हैं। तो इंटरनेट से आज के ज़माने में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होगा, ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं होगा जो इससे अपरिचित हो। सभी लोग इससे पूरी तरह परिचित हैं कि इंटरनेट के बारे में। तो इंटरनेट के बारे में थोड़ा परिभाषा सेकेंड्स वाइज जान लेते हैं। तो इंटरनेट विश्व का एक विशालतम computer नेटवर्क है, यानी कि बहुत सारे computer नेटवर्क को मिलाकर इंटरनेट बनाया गया। नेटवर्क एक ही प्रकार की वस्तुओं का संजाल है, मतलब कि सेम प्रकार के जो नेटवर्क होते हैं उन्हीं का ग्रुप होता है, उन्हीं का एक जाल होता है, संजाल होता है, जिसका अर्थ है एक ही प्रकार के दो या दो से अधिक वस्तुओं का परस्पर संपर्क में आना। इंटरनेट एक बृहद पीयर टू पीयर एक समान नेटवर्क है। इससे जुड़कर कोई भी computer बड़ी सरलता से सूचनाओं का आदान प्रदान कर सकता है। इससे सारे computer टेलीफोन लाइन्स जोड़े जाते हैं। इंटरनेट एक टीवी रिले स्टेशन की तरह कार्य करता है। जैसे कि कोई computer है, सेम टू सेम है, ठीक है, मतलब कि एक दूसरे से जुड़े हैं तो आप आसानी से किसी भी डेटा को इस computer में भेज सकते हैं, इसमें से इसमें भेज सकते हैं, ठीक है, और किसी भी चीज़ को यहाँ पे हटा सकते हैं। तो मतलब कि आप इंटरनेट के माध्यम से किसी भी चीज़ को सर्च कर सकते हैं, किसी भी चीज़ को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, किसी भी चीज़ को मंगा सकते हैं, ठीक है। इस तरह के बहुत सारी सुविधाएँ मिलती हैं इंटरनेट में, आप सभी को अच्छे से मालूम ही है, ज़्यादा एक्सप्लेन करने की इसमें आवश्यकता नहीं, लेकिन जो बेसिक चीज़ें जो एक परिभाषा में होना चाहिए वो यहाँ पर प्रस्तुत है, तैयार कर लीजिएगा। अगर कोई पूछे कि इंटरनेट का पूरा नाम बताइए, फिर क्वेश्चन ही आ जाए कि इंटरनेट का पूरा नाम बताइए, तो इंटर का मतलब होता है, ध्यान रखेंगे, इंटरनेशनल, और जो ठीक है नेट होता है, नेट का मतलब होता है नेटवर्क, ठीक है, यानी कि जाल। ध्यान रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। सॉरी डियर, फ़ोन आ गया था, चलिए फ़ोन कट हो गया। हाँ, तो इंटरनेट का पूरा नाम आपको पता ही होगा, इंटरनेशनल नेटवर्क। और ईमेल, ईमेल से आप लोग परिचित होंगे ही। ईमेल जब आप किसी भी चीज़ को, किसी भी संदेश को कहीं पर भेजते हैं या कहीं से प्राप्त करते हैं तो वहाँ पर ईमेल का भी यूज करते हैं। और एक ईमेल जो है एक ऑफिशियल तरीका है डेटा शेयरिंग का, ठीक है, डॉक्यूमेंट शेयरिंग का। तो ये भी पॉपुलर बहुत है, आप सभी अच्छे जानते हैं। आप किसी एक देश से दूसरे देश, एक शहर से दूसरे शहर में ईमेल के माध्यम से कुछ भी सेंड कर सकते हैं, कुछ भी मंगा सकते हैं, कुछ भी आप लोग उसमें, ठीक है, अटैचमेंट के ज़रिए कुछ भी लिंक भेज सकते हैं, बहुत सारे काम कर सकते हैं। और ईमेल के बारे में परिचय ले लेते हैं। दो या दो से अधिक एक दूसरे से जुड़े computer द्वारा एक दूसरे की सूचनाओं का ग्रहण करना, ध्यान से सुनेंगे, दो या दो से अधिक मतलब दो computer या फिर दो से अधिक, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, जितने भी हो, ठीक है, दो या दो से अधिक एक दूसरे से जुड़े computer मतलब एक दूसरे से जुड़े हों, ठीक है, कंप्यूटरों द्वारा एक दूसरे की सूचनाओं का ग्रहण करना मतलब कि इस computer का सूचना इसमें ग्रहण कर सकते हैं, इसमें भेज सकते हैं, इसमें भेज सकते हैं। इसी तरह जितने भी computer हैं उसमें से आपस में डेटा का आदान प्रदान यानी कि सूचनाओं का आदान प्रदान किया जा सके, ठीक है। ये सब computer है मान लीजिए, तो ये आपस में एक दूसरे से जुड़े हैं, जिनके माध्यम से किसी भी चीज़ को इसमें से इसमें, इसमें से इसमें ट्रांसफ़र किया जा सकता है, ठीक है। एक दूसरे की सूचनाओं का ग्रहण करना और भेजना ईमेल कहलाता है। आजकल ईमेल का प्रचलन अधिक बढ़ गया है। ईमेल पर सूचना भेजना डॉक, ठीक है, डाक से भी सस्ता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। यानी कोई भी चीज़ आप कोई के भेजते हैं तो डाक के माध्यम से भेजेंगे, लेकिन अगर वही चीज़ ईमेल से अटैच कर देंगे तो बहुत ही चंद सेकंडों में वो आपका डॉक्यूमेंट या फिर डेटा सूचना वो जिसके पास भेजते हैं उसके पास चंद मिनट में या फिर चंद सेकेंड में ही पहुंच जाता है। तो ये बहुत ही इजी और बहुत ही आसान तरीका है और जो कि इंटरनेट के माध्यम से पॉसिबल है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा कि भैया ईमेल का पूरा नाम बताइए। तो ईमेल का पूरा नाम ई से मतलब होगा इलेक्ट्रॉनिक और मेल का मतलब मेल ही। तो ईमेल का पूरा नाम होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल, ध्यान रखेंगे, कई बार पूछा भी जा चुका है क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि वेब पेज किसे कहते हैं? तो वेब पेज जो है वो सूचना का एक अंश है। वेब पृष्ठों को एच टी एम एल का प्रयोग करके निर् मतलब कि यहाँ पर एच टी एम टी लिखा है, ठीक है। तो ये यहाँ पर एच टी एम टी लिखा है, ये बाय मिस्टेक लिख गया है, जबकि ये होता है एच टी एम एल, ठीक है, एल, जिसका मतलब होता है एच से हाइपर, टी से टेस्ट, एम से मार्कअप और एल से लैंग्वेज, यानी कि हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है, का प्रयोग करके निर्मित किया जाता है। एच टी एम एल एक पद्धति है जो इंटरनेट पर फाइलें तथा हाइपर टेक्स्ट फाइलें स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है। मतलब एक तरीके से एच टी एम एल ये तरीका होता है। इसमें क्या होता है, जिसका पूरा नाम होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। जैसे कि कोई लिंक होती नहीं है तो उसमें क्या होता है, हाइपर टेक्स्ट होता है। मतलब कि किसी भी लिंक पे अगर आप क्लिक करते हैं तो किसी न किसी पेज पे या फिर वो लिंक ओपन होती है, ठीक है, तो वही चीज़ होती है एच टी एम एल। तो इसमें क्या होता है, वेब पेज जो होता है, बहुत सारे वेब पृष्ठ होते हैं, वेब पेज जो होते हैं उनका कलेक्शन होता है, ठीक है। कहने का मतलब ये है, कोई भी वेबसाइट जब बनाई जाती है तो उसमें बहुत सारे, ठीक, क्या होते हैं, वेब पेज होते हैं। कोई वेबसाइट का निर्माण करना होता है तो वहाँ पर बहुत सारे वेब पेज को मिलाकर वेबसाइट बनाई जाती है। और जो वेब पेज होते हैं उसमें बहुत सारे हाइपर टेक्स्टों का प्रयोग किया जाता है, लिंकों का प्रयोग किया जाता है और हाइपर जो मार्कअप लैंग्वेज होती है उसका यूज किया जाता है वहाँ पर, ठीक है। इसमें फाइलें होती हैं, एक दूसरे लिंक से अटैच की जाती है ताकि वो ओपन हो सके फुल पेज में, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे वेब पेज के बारे में। और अगला प्रश्न है कि डब्लू डब्लू का पूर्ण रूप क्या है। कोई भी वेबसाइट जब आप ओपन करते हैं तो उससे पहले डब्लू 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 लिखा रहता है, उसका मतलब होता है पहले वर्ल्ड, पहले डब्लू का मतलब वर्ल्ड होता है और दूसरा जो डब्लू होता है W O R L D, और दूसरा जो होता है उसका मतलब होता है वाइड, और तीसरा जो होता है उसका मतलब होता है वेब। तो ध्यान रखेंगे इसको, ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब। अगला प्रश्न है कि हिंदी की प्रमुख चार वेबसाइटों के बारे में बताइए। तो हिंदी की जो चार प्रमुख विशेषताएं, जिसमें से पहले नंबर पे विकीपीडिया, जिसके माध्यम से आप कुछ भी सर्च करेंगे आपको विकीपीडिया मिल ही जाएगा। शब्दकोश वेबसाइट है, हिंदकोज है, और नेक्स्ट उसकी है कि गजट 360, ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख वेबसाइट है हिंदी की।
तो उनके बारे में आप परिचय भी दिया गया, आप पढ़ लीजिएगा। हमने वेबसाइट का नाम बता दिया, उसके अंतर्गत आप पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं? तो जैसे कि आपके मोबाइल में कोई भी सॉफ्टवेयर हो गया, जैसे कि फेसबुक आप लोग चलाते हैं, व्हाट्सअप चलाते हैं, ठीक है, Telegram चलाते हैं, यूट्यूब चलाते हैं, व्हाट्सअप चलाते हैं, जितने भी आपके मोबाइल में सॉफ्टवेयर होते हैं, ठीक है, यानी कि जितने भी ऐप होते हैं उनको सॉफ्टवेयर भी कहते हैं। जैसे कि व्हाट्सअप है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, व्हाट्सअप है, मतलब कि जितने भी होते हैं ये सब आपके सॉफ्टवेयर होते हैं, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर जो है computer सिस्टम के कार्यों को नियंत्रित करता है, ठीक है, और यह प्रोग्रामों, नियमों एवं क्रियाओं का समूह है। सॉफ्टवेयर computer में हार्डवेयर के बीच समन्वय स्थापित करता है। सॉफ्टवेयर वह निर्देश है जो हार्डवेयर से निर्धारित कार्य कराने के लिए उसे दिया जाता है। सॉफ्टवेयर हार्डवेयर को यह बताता है कि उसे क्या करना है, कब करना है और किस प्रकार करना है। तो सॉफ्टवेयर को हम टच नहीं कर सकते, उसको फील कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि उसमें मैंने आपको बताया फेसबुक, Telegram, व्हाट्सअप। हार्डवेयर वो चीज़ होती है जिसको हम टच कर सकते हैं, ठीक है, और उससे कुछ हम प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि प्रिंटर हो गया और ठीक है, इंकजेट प्रिंटर हो गया, ठीक है, और मॉनिटर हो गया, बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी जिससे हमको कुछ मिल रहा है, कुछ बराबर दिख रहा है, उसको हम क्या बोलेंगे, हार्डवेयर बोलेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हार्डवेयर में आपका आ जाएगा माउस भी आ जाएगा, कीबोर्ड भी आ गया, क्योंकि उसको हम टच कर पा रहे हैं ना, लेकिन सॉफ्टवेयर को हम तो टच नहीं कर सकते, उसको फील कर सकते हैं, देख सकते हैं बस। अगला प्रश्न है कि भैया ये सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं? तो सॉफ्टवेयर तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर जो कि computer मोबाइल में पहले से इनबिल्ड होता है। दूसरा होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जिसको हम बाहर से डाउनलोड कर सकते हैं। तीसरा होता है यूटिलिटी, ठीक है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। ध्यान रखेंगे ये तीन प्रकार के सॉफ्टवेयर होते हैं। आपके एग्जाम में काफ़ी बार पूछा भी जा चुका है क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि हिंदी में उपलब्ध सॉफ्टवेयरों के नाम बताइए। तो हिंदी में उपलब्ध बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं, आई ब्राउजर है और देखिए भारत ऑपरेटिंग सिस्टम सोल्यूशन या बॉस है, भारतीय ओपन ऑफिस है, हिंदी स्पेलिंग चेकर है, Mozilla Firefox, internet browser, Opera web browser है, ठीक है, क्रोम है, वर्डप्रेस है, इसी तरह के एम एस ऑफिस, बहुत सारे हिंदी में या फिर बहुत सारे हिंदी के सॉफ्टवेयर हैं जो कि आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है। कोई भी चार तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि वर्ड प्रोसेसिंग एवं डेटा प्रोसेसिंग के कार्यों का विश्लेषण कीजिए। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में तैयार कर लीजिएगा। उत्तर है, समय ज़्यादा है इसलिए थोड़ा डिस्कस नहीं करेंगे आप लोग, लेकिन इसका उत्तर जो तैयार कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वीडियो फ़ोन के विषय में आप क्या जानते हैं? तो वीडियो फ़ोन के बारे में आप लोग जानते हैं कि किसी एक स्थान से दूसरे स्थान की किसी भी व्यक्ति के आवाज़ के साथ साथ उसका चेहरा भी दिख जाए और वहाँ की जो सीन है वो भी दिख जाए, उसको हम वीडियो फ़ोन करते हैं। आजकल तो आप लोगों को मालूम है कि हर चीज़ पॉसिबल है वीडियो कॉलिंग के ज़रिए। आप लोग आपकी आवाज़ उस तक तो पहुँच ही रही, साथ साथ में आपका फेस, आपकी जो मतलब कि जहाँ पर बैठे हैं, जहाँ पर खड़े हैं, वो सब चीज़ें दिख सकती हैं।
आवाज़ के साथ साथ आप दिख भी सकते हैं कि क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, आपका फेस भी दिख सकता है, ठीक है। तो ये सब आपको लिखना पड़ेगा वीडियो फ़ोन के अंतर्गत अगर क्वेश्चन आए तो। मल्टीमीडिया का अर्थ होता है आपका टेक्स्ट आ जाएगा, डेटा आ गया, चित्र आ जाएगा, फोटो आ जाएंगे, आडियो आ जाएंगे, वीडियो आ जाएंगे, ये सब क्या है, मल्टीमीडिया, ठीक है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। ई शिक्षण क्या है, जैसे कि एग्जाम्पल मैं आपको सबसे बढ़िया दे दे रहा हूँ। जैसे आप ये वीडियो देख रहे हैं ना भाई, ये वीडियो आप देख रहे हैं तो पढ़ाई ही तो कर रहे हैं, कुछ शिक्षा ही तो ले रहे हैं, तो ये क्या हो गया, ई शिक्षण हो गया। ई शिक्षण का पूरा नाम होता है इलेक्ट्रॉनिक शिक्षण, मतलब आप ऑनलाइन कुछ भी गूगल पे सर्च कर रहे हैं, उसको पढ़ रहे हैं, यूट्यूब पर वीडियो देख कर उसको पढ़ रहे हैं, तो ये हो जाएगा ई शिक्षण। बस ये बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, बाकी उत्तर आप लोग डिटेल कर सकते हैं। ब्लॉग से क्या तात्पर्य है, कोई भी वेबसाइट जब आप ओपन करते हैं गूगल पे, क्रोम में, कोई भी वेबसाइट, कोई भी, जब उस कोई भी वेबसाइट ओपन होती है तो उसमें कुछ जो आपको आर्टिकल लिखा होता है उसको हम ब्लॉग बोलते हैं। अगला है कि स्वयं पोर्टल क्या है, जो कि गवर्नमेंट के ओर से लॉन्च किया गया है। स्वयं पोर्टल के अंतर्गत ठीक है, स्टडी यानी कि आप लोग तैयारी कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। वे webs of active learning for young, ठीक है, स्पीकिंग माइंड्स, अर्थात युवा आकांक्षी मन के लिए सक्रिय अधिगम का वेब अध्ययन कर संक्षिप्त रूप है, मतलब कि वेब अध्ययन का संक्षिप्त यानी छोटा रूप है। भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय एवं अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद के द्वारा विकसित किया गया है। यह एक ऑनलाइन एजुकेशन पोर्टल है। स्वयं ऑनलाइन एजुकेशन पोर्टल की घोषणा एक फरवरी 2017 को पेश आम बजट में भारत सरकार द्वारा की गई थी, जिसे 9 जुलाई 2017 को तत्कालीन राष्ट्रपति माननीय प्रणब मुखर्जी द्वारा लॉन्च किया गया था। तो स्वयं पोर्टल है, एक सॉफ्टवेयर है, एक वेबसाइट है, जिसके माध्यम से आप लोग ऑनलाइन कोई भी पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको बहुत सारी बुकों की जानकारी मिलेगी, बहुत सारे जीके की जानकारी, यानी कि बहुत सारी मतलब कि ये एजुकेशन पूरा का पूरा पोर्टल है। यहाँ पर आप अपनी तैयारी कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, कुछ कोई भी बुक है, किसी भी चीज़ को ऑनलाइन, ठीक है। बस इतना जानिए। और अगला क्वेश्चन स्वयं पोर्टल से जुड़ा क्वेश्चन है कि इसका उद्देश्य क्या है। तो इसके कुछ उद्देश्य हैं कि जैसे कि पहुंच, लोगों तक पहुंचाना, निष्पक्षता, किसी भी चीज़ के बारे में निष्पक्ष जानकारी देना, गुणवत्ता, क्वालिटी उसमें है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी। और इसमें स्वयं पोर्टल से कक्षा नौ से स्नातकोत्तर स्तर तक की पढ़ाई की जा सकती है। इस पर कला ग्रुप, विज्ञान ग्रुप, मानविकी इंजीनियरिंग, तकनीकी शिक्षा, विधि, चिकित्सा एवं कृषि आदि के ज्ञान प्राप्त किए जा सकते हैं। स्वयं पर उपलब्ध सारे पाठ्यक्रम निःशुल्क हैं। ये जो स्वयं पोर्टल है जो गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया, इसमें अगर आप नाइन्थ क्लास में, टेंथ में हैं, इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, बीए में, बीएससी में, बीकॉम में, एमए में, एमएससी में, एमकॉम के हैं, मतलब कि यूजी, पीजी, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, जितने भी आपके कोर्स हैं नाइन्थ से लेकर पीजी तक, इसमें आप किसी भी कोर्स के स्टूडेंट हैं तो आप अपनी पढ़ाई स्वयं पोर्टल पे कर सकते हैं। स्वयं पोर्टल में इन सभी का जो मटेरियल है, स्टडी मटेरियल है, वो उपलब्ध है, ठीक है, वो भी फ्री में उपलब्ध है, ठीक है, आप कभी भी इंटरनेट के माध्यम से खोल के पढ़ सकते हैं। अगला है यूनिकोड क्या है, तो यूनिकोड भी कई बार क्वेश्चन आ चुका है, इसके बारे में तैयार कर लेंगे, आप लोगों के समक्ष उत्तर दिया गया है, ठीक है, और काफ़ी बार पूछा जा चुका है, इस बात को ध्यान रखेंगे। इसी तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। काफ़ी हेल्पफुल वीडियो रही होगी आप सभी के लिए। इसी तरह तैयारी कराते रहेंगे, लेकिन इसमें से काफ़ी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे और अन्य वीडियो आएगी उसमें भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको बताएंगे। ये पीडीएफ अगर आपको प्राप्त करना है तो Telegram व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, वहीं पर हम सेंड कर देंगे। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में, और ये आपका अपना ही चैनल success2u तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय हिंद।